समस्कार तोस्तों जनवरी दोहजार तेस यह निर्धारित यहाँ पर कर दी गई है फाइनली इसी के बाद एक इंपोर्टेंट अपडेट वैबसाइट पर आ चुका है देखिए उन्नीस जनवरी दोहजार तेस को ओलाइन रिटेन टेस्ट का शेडूल आपको बताया जारा दोस्तों एक्जाम क इसी डेट आप लोगों के लिए यहाँ पर क्यारेने वाली है एक्जाम का डियूरेशन यहाँ पर इकार रहेगा कितने घंटों का यह आपको यह ओलाइन लिकेट परिक्षा है साथी साथ इसके अतरिक्त अधर इंफॉर्मेशन भी है जैसे कि देखिए प्रीवियस पेपर आपको कैसे मिलेंगे तो प्रीवेस पेपर्स यादि आपको चाहिए तो मेरे पास 2019 के पेपर्स एवलेवल हैं MPNHM स्टाफनर्स के साथ साथ 2021 के भी है और 2022 के भी मेरे पास आपे कॉशन पेपर एवलेवल है यह टोटल जो है पांच कॉशन पेपर की पीडिया फाइल यह तो इसकी जानकारी भी आपको इस वीडियो में मिल जागी और classes के बारे में भी information आपको इस वीडियो में मिलने वाली है तो बहुत ही ज़दा important update यह रहेगा इस वीडियो को last तक जरू देखना पूरी जानकारी आपको मिल जागी तो चलिए बिलकुल भी हम लग टाइम वे पोस्ट के लिए जो आपका online written exam होगा तो इसके लिए आप लोगों को schedule बताया जा रहा है और देखिए इसमें 284 पद है जिसमें female candidate के 2056 पद है और male candidate के लिए 228 पद इसमें रहने वाली है अब बात करते हैं जो जानकारी आपको इसमें table में दी जारी तो देखिए contractual staff nurse की पोस्ट है और आप लोगों का दोस्तों जो exam है इसकी जो written test की date है लिखा है साथ फरवरी 2023 तो दोस्तों साथ फरवरी 2023 Tuesday के दिन जो है staff nurse की पोस्ट के लिए आपका exam रहेगा दो घंटे की यह आपकी online लिकेट परिक्षा रहने वाली है और इसलिके साथ साथ दोस्तों देख आपको जानकारी क्या दी जा रही कि जो आपका admit card है exam से चार से पांच दिन पहले आप लोगों को link official website पे provide आपको करा दी जाएगी तो देखिए जैसे कि यहाँ पे लिखा है साथ फरवरी तो देखिए साथ फरवरी से चार से पांच दिन अगर हम लोग यहाँ पे पहले मा admit card download कर लेना सिर्फ उनी candidates के admit card download होंगे जिनके form का status eligible पाया जाएगा तो दोस्तों जैसे कि देखिए से पहले वाले वीडियो में मैंने आपको जानकारी दी थी कि आप लोगों को syllabus के बारे में information provide कराए गई फिर उसके बाद जो है आप लोगों को form correction के लिए आपको link activate कर दे अब देखिए क्या हो रहा है staff nurse की post के लिए exam की date भी आप लोगों की आ चुकी है तो देखिए जल्दी से जल्दी आपको यह update provide कराए गए और एक हफते में सारी जानकारी आप लोगों की cover कर ले गई तो इससे क्या यह proof पर आए कि आगे जो भी process है जल्दी से जल्दी अप बनाए आपके जाने वाली है और यदि आप लोगों का MP NHM staff nurse में यदि आपको selection लेना है तो अभी से आप लोगों को preparation करनी है और दोस्तों बताना चाहता हूं मेरे पास papers available है मैंने आपको जानकरी भी दी 2019 के हैं 2021 के हैं और 2022 के हैं तो मेरे पास आप देखिए 2019 का एक paper है 2022 के दो paper है और 2022 की भी दो paper है टोटल जो है 5 paper यह रहेंगे और यह 5 paper की PDF फाइल यदि आप लोगों को चाहिए तो इसका जो amount है 150 रुपीज यह रहने वाला है कौन-कौन से questions आप से पूछे गए थे previous papers में GKK reasoning के nursing के तो यह जानकरी आप लोग इन papers में चेक आप लोग यहाँ प सारी details आपको provide करा दी जाएंगी और classes के बारे में भी बताना चाहता हूं classes already upload हो चुकी है nursing की classes भी upload मैंने आप लोगों को GK और reasoning की classes भी मैंने आप लोग यहाँ पर कर दी हैं तो आप लोग इन videos को watch कर सकते हैं GK और reasoning के मेरी videos आप लोग जो है watch करके जाएं काफी help आपको exam के लिए ही आपको मिल जागी यदि आपको इन classes की link चाहिए तो यही WhatsApp नमबर है WhatsApp पे आप लोग हमें message कर सकते हैं और papers चाहिए तो papers के लिए भी यही WhatsApp नमबर है आप लोग WhatsApp पे message आप लोग यहाँ पर कर दें तो 7 फरवरी 2023 यह exam के date यहाँ पर रही है तो यह जानकारी मैंन आप लोग इस वीडियो को like कर दें और subscribe करके जरूर डखना क्योंकि कोई भी information आगे आपसे चूटने चाहिए तो इसी वीडियो के नीचे जाए subscribe के रैट बेटिन को आपके click कर ले MP NHM staff nurse हर जानकारी आगे भी पाते रहे मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में thank you so much